इन दीवारों पर जो तस्वीरें उभर रही हैं, उन्हें देखकर शायद आपको लग रहा होगा कि भागलपुर स्मार्ट सिटी योजना के पैसों से इन तस्वीरों का निर्माण हो रहा है। लेकिन इसका श्रेय जाता है नंदिकेश शांडिल्य को, जो युवा हैं और जज्बा से भरपूर हैं। ये जो ज़मीन देख रहे हैं, इसके आसपास कई स्कूल हैं, पार्क हैं, लाजपत पार्क है, चिल्ड्रन पार्क है और आसपास चिकित्सकों की बहुत सारी क्लिनिक है। ये जो जगह देख रहे हैं, इस पे लाल मिट्टी बिछाई गई है और दीवारों पर बहुत आकर्षक, खूबसूरत और प्रेरित करने वाले चित्र बनवाए जा रहे हैं। यहाँ पर कभी कूड़ों का डंपिंग किया जाता था। इस वार्ड के आसपास के चार पाँच वार्डों के कूड़े यहाँ डंपिंग होते थे, लेकिन अब बैरिकेटिंग के अंदर दीवारों पर तस्वीरें बनाई जा रही है। जनता गार्डन बनाया गया है और इस पर खूबसूरत पौधे और फूलों की खुशबू बिखरेगी, जिससे लोग खुश होंगे। और ये जो कूड़ों का अंबार देख रहे हैं, ये कूड़े का अंबार इसी जगह पर कभी हुआ करता था और आसपास गुजरने वाले लोगों के नाकों में दम हो जाता था, वे परेशान हो जाते थे। यहाँ तक कि कई बार लोग अपनी साँसें रोककर इधर से गुजरते थे। इसके खिलाफ मुहिम चलाई गई। लाजपत पार्क के गेट पर लोगों ने दस्तखत अभियान किया ताकि कूड़ों का अंबार हटाया जाए, लेकिन इसका कोई परिणाम नहीं हुआ। जिम्मेदारों ने इसकी कोई जिम्मेदारी नहीं ली। बाद में नंदिकेश शांडिल्य ने इस पर एक जनता पार्क बनाने का निर्णय किया, जो उनके खुद के पैसे का है, खुद की सोच का है। वो पढ़े लिखे हैं और वो चाहते हैं कि उनका शहर खूबसूरत बने। और इन दीवारों पर जो तस्वीरें बनवाई जा रही है, उसका उद्देश्य प्रेरित भी करना है। शिक्षा से लेकर चिकित्सा तक पढ़ाई के लिए लोगों को प्रेरित करना है ताकि वे कुछ कर सकें और एक बेहतर भागलपुर का निर्माण कर सकें। भले ही स्मार्ट सिटी प्लान नाकाम हुई हो, लेकिन वे नाकाम नहीं होना चाहते हैं। ऐसे युवा के जज्बे को सलाम है और सलाम है।